आईए नहीं बोल देता हूं इसमें कोई चुबा का थोड़ी बोला पुछी है आज इसमें कर लेते हैं ये बड़ा इंपोर्टेंट है आज का दिन दिल्ली सरकार में हेल्ड सर्विजेस को लेकर एक बहुत ही काला दिन के रूप में याद किया जाएगा जब दिल्ली सरकार में दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्रियों सरकार ने स्वयम ये मान लिया कि सरकारी अस्पतालों का सारा तंत्र फेल हो चुका है सरकारी ہاؤस्पिटल के भरोसे आप नहीं रہ सकते और ये उस सरकार ने कहा जिस सरकार ने कहा था कि हम दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल्स को एम्स के तर्ज पर चमका करके दिखाएएंगे धाई साल के बाद वही सरकार एम्स की तरह एम्स के 10% भी होने की जगह वो इस बात के लिए आज सबको बुला रही है कि हम प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जिसको 30 दिन तक टाइम नहीं मिलेगा उसको हम प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ले जा करके सरजरी कराएंगे और उसका सरकार वहन करेगी हमारा कंसर्ण ये है कि लोगों को फ्री हेल्थ सर्विसेज मिले हम उसके पक्ष में हैं लेकिन धाई साल बाद आपने अचानक सरकारी तंत्र को फेल क्यों कर दिया आज आपने ये क्यों मान लिया कि हमारे सरकार के सरकारी हॉस्पिटल के सारे जो सर्जन है वो खाली बैठे हुए हैं उनको उपकरण नहीं देंगे भले हम प्राइबेट हॉस्पिटल में जाएं उस खर्चे से आप चाहें तो उपकरण दे देते तो दिल्ली के ही सरकारी हॉस्पिटल बहुत दक्षता में आ जाते और वो बहुत अच्छा काम करते आज भी सरकारी हॉस्पिटल को मजबूत करने से गरीबों का लाचारों का सबका इलाज होता है और ये सारा कुछ किया है विना किसी ब्लूप्रिंट के तो हम आज एक सवाल उठाए है कि भारती जंता पार्टी अर्वीन केजरिवाल जी से जानना चाहती है कि ये घोशना के अंतरगत ब्लूप्रिंट क्या है लोगों को आप किस प्रकाकिस एगरिमेंट के तहत ये बातें कह रहे हो इसकी जानकारी दें ऐसा तो नहीं कि ये एक और नए घोटाले की तरफ दिल्ली सरकार को इंगित कर रहा है